हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और आगे भी रहेंगे और लॉकडाउन के इस दौर में अपने घर पर ही रह रहे होंगे। इस दौरान आपकी पढ़ाई का ज़्यादा नुकसान ना हो, इसीलिए N B S public school अपनी ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर रहा है, जिसमें आज हम क्लास एट्थ की science का पहला चैप्टर पढ़ेंगे। तो ये है science की बुक आपकी, startup science, a course book of class eighth. तो इसमें इतने चैप्टर हैं, जिसमें पहला यूनिट है फूड, और फूड के अंतर्गत पहला चैप्टर है क्रॉप प्रोडक्शन एंड Management, जिसके बारे में आज हम पढ़ेंगे और बाकी चैप्टर्स की बात बाद में होगी। तो पहला चैप्टर शुरू करते हैं। पहला चैप्टर है crop production एंड Management. तो यहाँ पे क्रॉप से क्या मतलब है? क्रॉप का मतलब होता है फसल, प्रोडक्शन का मतलब होता है उसको उपजाना, और Management का मतलब होता है उसका, उसको मैनेज करना, यानी कि फसल कैसे उपजाई जाती है, कैसे पैदा की जाती है और उसका कैसे प्रबंधन किया जाता है। इन्हीं सब चीज़ों के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि चैप्टर में इंट्रोडक्शन पार्ट क्या है, यानी कि हम इसमें चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो चैप्टर में हम सबसे पहले पढ़ेंगे एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। दूसरे नंबर पर पढ़ेंगे प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, यानी कि एग्रीकल्चर करने के लिए ज़मीन को कैसे तैयार किया जाता है। उसके बाद पढ़ेंगे selection and sowing of seeds, यानी कि सीड्स यानी कि बीज, सिलेक्शन ऑफ सीड्स यानी कि कौन से बीज हमें बोने हैं और किस समय हमें बोने हैं। दूसरा है एडिंग मैन्योर एंड फर्टिलाइज़र, यानी कि ज़मीन में खाद मिलाना। तीसरा है इरिगेशन यानी कि सिंचाई। चौथा है प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स यानी खरपतवार, कीड़े मकोड़ों से हमारे फसल की सुरक्षा। और पांचवा है हार्वेस्टिंग। चलिए अब शुरू करते हैं। We all know that food is essential for our survival. हम सभी जानते हैं कि फूड यानी कि खाना हमारे सर्वाइवल यानी जीवन यापन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। The energy we obtain from our food is utilized for carrying out various functions of our body like digestion, respiration, excretion, reproduction etcetera. यानी कि खाना हमारे जीवन के लिए ज़रूरी तो है। खाना हमारे जीवन के लिए ज़रूरी क्यों है? The energy we obtain यानी कि खाने से हमें जो एनर्जी प्राप्त होती है, the energy we obtain The energy we obtain from food is utilized for carrying out various functions. यानी खाना खाने से हमें जो एनर्जी मिलती है वो हमारे शरीर के अलग अलग कार्य करने में इस्तेमाल होती है, जैसे कि डाइजेशन यानी कि पाचन, खाना खाने के बाद उसको पचाने के लिए जो एनर्जी लगती है, रिस्पिराइश रेस्पायरेशन यानी सांस लेने में जो एनर्जी लगती है, एक्सक्रीशन हमारे शरीर से अनयूज्ड या वेस्ट मटेरियल बाहर निकालने के लिए जो एनर्जी लगती है, जैसे कि पसीने के रूप में या किसी और रूप में। इन सब चीज़ों के लिए हमें जो एनर्जी लगती है वो हमें कहाँ से मिलती है? फूड से। अब हम देखते हैं कि सब लोग कैसे खाना खाते हैं। Some animals are herbivorous. Herbivorous का मतलब होता है शाकाहारी। Some animals are carnivorous. Carnivorous का मतलब होता है मांसाहारी। और some animals, some like humans being are omnivorous, यानी कुछ सर्वभक्षी होते हैं जो सब कुछ खाते हैं, जो मांस भी खाते हैं और सब्जियां भी खाते हैं। उसके बाद देखिए, in order to provide food to a large population, food needs to be produced on a large scale to meet the increasing demand of people. In order to provide food to a large population, यानी एक बड़ी जनसमुदाय को खाना उपलब्ध कराने के लिए food needs to be produced on a large scale, खाने को हमें एक बड़े पैमाने पर पैदा करना होगा। क्यों पैदा करना होगा? ताकि हम लोगों की बढ़ती हुई ज़रूरतों को पूरा कर सकें। Hence proper management and distribution of food produced on a large scale is necessary, यानी कि प्रॉपर Management, उचित प्रबंधन जरूरी है, एंड डिस्ट्रीब्यूशन और उसका वितरण, उचित प्रबंधन और वितरण। जैसे कि हम आज के समय में भी देखते हैं कि सरकार गरीबों को चावल, गेहूँ ये सब उपलब्ध कराती है सस्ते रेट में, और लॉकडाउन के इस दौर में मुफ्त में लोगों को चावल, गेहूँ आदि उपलब्ध करा रही है ताकि लोग भूखे ना मरें, उनके शारीरिक ज़रूरतें पूरी हो सकें। तो ये सब बहुत ज़रूरी है। The primitive man यानी कि आदि मानव was a hunter and food gatherer. आदि मानव एक शिकारी था और फूड गेदरर था, यानी कि वो खाने को पैदा नहीं करता था, फसल को उपजाता नहीं था, वो एक शिकारी था और खाने को इकट्ठा करता था। He led a nomadic life and wandered from place to place in search of food. वो एक जंगली जीवन व्यतीत करता था और इन सर्च ऑफ फूड यानी कि खाने की तलाश में वॉन्डर्ड घूमता रहता था, फ्रॉम प्लेस टू प्लेस यानी एक स्थान से दूसरे स्थान तक वो खाने की तलाश में घूमता रहता था।
He ate whatever he found, उसे जो मिलता था वो वही खा लेता था। ऐसा नहीं कि उसको गेहूं ही खाना है या चावल ही खाना है या रोटी ही खाना है, उसको जो मिलता था वो वही खा लेता था। He accidentally discovered that plant could be grown. Accidentally का मतलब होता है कि उसको अचानक से डिस्कवर्ड, उसने अचानक से ये खोज की कि पेड़ पौधों को उगाया भी जा सकता है, ये अपने आप ही नहीं उगते हैं। He thus started cultivating crop. जब उसने ये अचानक खोज कर ली कि पेड़ पौधों को उगाया भी जा सकता है, तब उसने कल्टीवेटिंग क्रॉप्स यानी पौधों को कल्टीवेट करना शुरू कर दिया। He improved irrigation facility. He improved irrigation facilities and used scientific methods to grow crops. उसने सिंचाई के साधनों का विकास किया और क्रॉप ग्रो क्रॉप्स यानी फसल को उगाने में साइंटिफिक मेथड्स यानी वैज्ञानिक तरीकों का उपयोग शुरू किया। जैसे वैज्ञानिक तरीके क्या हैं, जैसे खेत को आज हम जोतने के लिए ट्रैक्टर का इस्तेमाल करते हैं, कुछ साल पहले तक हल का इस्तेमाल किया जा सकता था। तो वैज्ञानिक मेथड यही होते हैं कि जो कम मेहनत में अधिक काम करते हैं, वो होते हैं वैज्ञानिक method. This led to the development of agriculture. इस प्रकार हमारे एग्रीकल्चर यानी खेती का विकास हुआ। The word agriculture यानी जो एग्रीकल्चर शब्द है ये आया कहाँ से, is derived from Latin word ager. ये जो एग्रीकल्चर वर्ड है ये एक लैटिन वर्ड से आया है, और वो लैटिन वर्ड कौन सा है, एगर, जिसका मतलब क्या होता है, फील्ड यानी कि खेत, एंड कल्चर, कल्चर का मतलब क्या होता है, कल्टीवेट, यानी कि जो ये एग्रीकर एग्रीकल्चर वर्ड है ये एक लैटिन वर्ड से आया है एगर, जिसका मतलब होता है फील्ड, और कल्चर का मतलब होता है कल्टीवेट यानी कि उपजाना। Thus agriculture means producing crops and looking after them. इस प्रकार से एग्रीकल्चर का मतलब होता है कि क्रॉप्स यानी फसल को उपजाना एंड लुकिंग आफ्टर देम और उसके बाद उसकी देखभाल करना। एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, अब खेती के लिए क्या-क्या प्रैक्टिसेस की जाती हैं उसको हम देखेंगे। A number of activities have to be performed by the farmer to grow crops. अब एक फसल को उपजाने के लिए एक किसान द्वारा बहुत सारी क्रियाएं की जा सकती हैं। नंबर ऑफ एक्टिविटीज़, बहुत सारे काम करने रहते हैं।
Plants of the same kind grow at one place on a large scale called crop. एक ही प्रकार के पौधे या एक ही प्रकार की फसल जब एक बहुत बड़ी मात्रा में एक ही जगह पर उपजाई जाती है तब उसे क्रॉप कहा जाता है, यानी कि फसल। ऐसा नहीं कि अगर कहीं गेहूं का एक पेड़ उगाए तो हम उसे गेहूं की फसल कहने लगेंगे, या कहीं चावल का एक पेड़ उगाया, दो पेड़ उगाए तो उसे हम चावल की फसल कहने लगेंगे। जब एक ही खेत में कई सारे चावल या गेहूं के पौधे उगते हैं जिनका हम इस्तेमाल खाने पीने के लिए करते हैं, तब उसे फसल कहा जा सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एग्जाम्पल के रूप में हम देख सकते हैं several plants of rice grown in a field form a crop of rice, यानी कि एक चावल की फसल पैदा करने के लिए या एक चावल की फसल कहलाने के लिए सेवरल प्लांट्स, कई सारे प्लांट एक ही जगह पर उगाए जाते हैं। A large number of crops are grown in India depending on climate, rainfall and humidity. अब हम देखेंगे कि भारत में जो फसल उपजाई जाती है, उगाई जाती है, वो किन किन चीज़ों पर डिपेंड करती है। तो a large number of crops, यानी एक बहुत बड़ी मात्रा में फसल ऐसी उगाई जाती है इंडिया में जो डिपेंड करती है, यानी निर्भर करती है किस पे, क्लाइमेट पे यानी जलवायु पे, रेनफॉल यानी वर्षा पे, और ह्यूमिडिटी यानी कि वातावरण में कितनी नमी है। तो हम लोग जानते ही हैं कि बरसात के मौसम में फसल उगाई जाती है या ठंडी के मौसम में अलग फसल उगाई जाती है। Different crops are grown in different region of our country. हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग प्रकार की फसल उगाई जाती है। जैसे अगर हम यूपी की बात करें तो यहाँ चावल और गेहूँ उगाया जा सकता है, या अगर फिर हम पश्चिम बंगाल की बात करते हैं तो वहाँ जूट की खेती की जा सकती है। अगर हम महाराष्ट्र की बात करते हैं तो वहाँ फलों की खेती की जा सकती है। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो वहाँ दालों की खेती ज़्यादा होती है। इसी प्रकार हम दक्षिण के राज्यों जैसे केरल आदि की बात करते हैं तो वहाँ मसाले और काजू आदि की पैदावार अधिक होती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि भारत में अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग रीजन में अलग-अलग प्रकार की खेती की जा सकती है। Crops are basically classified into two kinds based on season. तो ये जो सारी फसलें उगाई जाती हैं इनको हम मुख्यतः दो हिस्सों में बांट सकते हैं। बेस्ड ऑन सीज़न, यानी सीज़न के आधार पे कौन सी फसल ठंडी में उगाई जाती है, कौन गर्मी में उगाई जाती है, इस आधार पर इनको हम मुख्यतः दो हिस्सों में बांट सकते हैं। जिसमें से पहला क्या है, रबी क्रॉप।
अब रबी क्रॉप के बारे में जानते हैं। हम लोग अक्सर सुनते हैं कि रबी की फसल है, खरीफ की फसल है, तो ये दो मुख्य प्रकार होते हैं भारत में खेती के, इनको हम सीज़न के आधार पर डिवाइड करते हैं। तो पहला क्या है? Rabi crop. These crops are grown in winter season. ये जो फसल होती है यानी कि रबी की फसल होती है, आर ग्रोन यानी उपजाई जाती है कब? विंटर सीज़न में, यानी कि ठंडी के सीज़न में। ठंडी के सीज़न में जो फसल उपजाई जा सकती है, जाती है, उसे क्या कहते हैं? Rabi crop. These crops are sown in October November. अब देखिए ठंडी के मौसम में आ गया ना, सोन मतलब बोई जाती है। कब बोई जाती है? अक्टूबर और नवंबर में, ठीक। अक्टूबर और नवंबर में जो फसल बोई जाती है एंड हार्वेस्टेड यानी उन्हें काटा जाता है कब? मार्च और अप्रैल में। यानी कि ऐसी फसल जिसे हम ठंडी के सीज़न में बोते हैं यानी अक्टूबर नवंबर में बोते हैं और हार्वेस्ट करते हैं कब? मार्च अप्रैल में, उन्हें हम कैसी फसल कहते हैं? रबी की फसल कहते हैं। They are also called winter crops. इन्हें ठंडी की फसल भी कहा जा सकता है, जाहिर सी बात है क्योंकि ठंडी में बोई जाती है तो ठंडी की फसल कहा जाएगा। अब इनके एग्जाम्पल क्या हैं? इनके एग्जाम्पल है वीट, बार्ले, ग्राम, पी। इनके एग्जाम्पल हैं वीट यानी कि गेहूँ, बार्ले यानी कि जौ, ग्राम यानी कि चना, पी यानी कि मटर, सरसों। इस टाइप की फसल रबी के मौसम में यानी कि ठंडी के मौसम में बोई जाती है। इसके बाद हम देखेंगे नंबर दो पे कौन है? नंबर दो पे है खरीफ की क्रॉप। अब खरीफ के क्रॉप के बारे में क्या बात करेंगे? जैसे अगर हम लोग जानते ही हैं कि ठंडी के मौसम में रबी की क्रॉप बोई जाती है और गर्मी के मौसम में काटी जाती है, तब उसी का उल्टा क्या हो जाएगा? खरीफ की क्रॉप। तो kharif crops they are sown during June July. अब जून जुलाई के मौसम में क्या होता है? ना बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, ना बहुत ज़्यादा ठंडी रहती है, बल्कि गर्मी ज़्यादा रहती है और क्या होता है? बरसात होती है, यानी कि जो बरसात में बोई जाती है। They are sown in sown in June July, यानी जो जून जुलाई के मौसम में बोई जाती है, and harvested in September October, और सितंबर अक्टूबर के महीने में उनको काटा जाता है। ऐसी फसल को क्या कहते हैं? Kharif crop. They are also called summer crops, इन्हें गर्मी की फसल भी कहा जाता है। These crops need a large amount of water. अब देखिए, अब ये फसल बरसात के मौसम में बोई जा रही है, तब देखिए उसका फ़ायदा क्या है। These crops need a large amount of water, यानी इनको पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत कब पूरी होगी? या तो हम सिंचाई के माध्यम से पूरी करें, और सिंचाई के साधन इतने उपलब्ध हैं नहीं, इसीलिए खरीफ के फसल जो है बरसात में बोई जाती है, जब आसमान से ही पानी बरसता है, आस भगवान ही हमें पानी उपलब्ध करा देते हैं। तो these crops needs a large amount of water and are hence sown in rainy season. वही लिखा भी हुआ है कि इन फसलों को बहुत ज़्यादा पानी की मात्रा की ज़रूरत होती है, इसीलिए इन्हें रेनी सीजन यानी बरसात के मौसम में बोया जाता है।
अब इनके एग्जाम्पल क्या हैं? राइस, मेज़, राइस मतलब कि चावल, मेज़ मतलब कि मक्का, कॉटन मतलब कि कपास, जो कॉटन का कपड़ा हम लोग पहनते हैं वो, ग्राउंड नट मतलब कि, एंड सोयाबीन, सोयाबीन का मतलब सोयाबीन। उसके बाद हम देखते हैं beside these pulses and vegetables are also grown in many places. इन सब के अलावा पल्सेस यानी दाल और सब्जियां भी अलग-अलग समय पर अलग-अलग जगहों पर बोई जाती रहती हैं। Examples of some common crops. अब एग्जाम्पल क्या है, कॉमन क्रॉप्स का एग्जाम्पल क्या है? ऐसे क्रॉप्स होते हैं जिनका मतलब अलग से नाम नहीं लिया जा सकता। जैसे गेहूं की फसल बोई जाती है तो उसे गेहूं की नहीं बोलते हैं। जैसे कि अब देखते हैं सेरल। अगर हम कहें कि सेरल की फसल है या सेरल क्रॉप है, सीरल क्रॉप है, सीरल क्रॉप के अंतर्गत कौन-कौन से आ जाते हैं? वीट, राइस और मेज। वीट का मतलब गेहूं, राइस का मतलब चावल और मेज़ का मतलब मक्का। यानी कि अगर हम कहते हैं कि इस स्थान पर सीरल क्रॉप का सीज़न चल रहा है, यानी कि हम वीट भी बो सकते हैं, राइस भी बो सकते हैं और मेज भी बो सकते हैं। इसी प्रकार अगर पल्सेस की बात करते हैं, पल्सेस का मतलब होता है दालें। दालें कौन-कौन सी होती हैं? ग्राम यानी चने की दाल, लेंटिल दाल, उड़द दाल, इसी प्रकार तूर दाल। तो दालों को एक विशेष प्रकार का ना कह के कि अरहर की दाल बोई गई है या चने की दाल बोई गई है, हम कहते हैं कि पल्सेस क्रॉप है। इसी प्रकार ऑयल सीड यानी कि ऐसे सीड जिनसे हमें ऑयल मिलता है, उसमें क्या होता है? मस्टर्ड होता है यानी सरसों होता है, ग्राउंड नट होता है यानी कि मूंगफली होता है। तो अगर हम कहें कि ऑयल की ऑयल क्रॉप है, इसका मतलब होता है ऑयल क्रॉप। उसके बाद आता है ट्यूबर क्रॉप। ट्यूबर क्रॉप में आता है पोटैटो, ओनियन। फाइबर क्रॉप ऐसी फसल जो रेशेदार होती है, उसमें आता है कॉटन और जूट यानी कपास और जूट। जूट का इस्तेमाल हम लोग बोरा बनाने में करते हैं, जिनमें जो है हमारे किसान भाई अपना सामान मंडियों तक ले जाकर बेचते हैं। जूट के बोरे आते ही हैं, आप लोग जानते ही होंगे। इसके अलावा फ्रूट्स, हम ऐसा नहीं कहते कि एप्पल की खेती हो या मैंगो की खेती हो या बनाना की खेती हो, हम कहते हैं फ्रूट्स की खेती चल रही है, फ्रूट्स का सीज़न चल रहा है। Let us know about basic practices of crop production. चलिए अब हम जानते हैं कि बेसिक प्रैक्टिसेस यानी क्या मुख्य मुख्य कार्य करने पड़ते हैं crop production, एक फसल को उपजाने के लिए।
For growing crops a farmer has to perform a number of activities over a period of time in a proper sequential manner. For growing crops यानी फसल को उपजाने के लिए ए फार्मर यानी किसान को has to perform a number of activities यानी कई सारे कार्य करने पड़ते हैं over a period of time यानी कि एक लंबे समय के अंदर in a proper sequential manner एक उचित मैनर में एक के बाद एक प्रॉपर सीक्वेंशियल मैनर में एक किसान को कई सारे कार्य करने पड़ते हैं। अब जैसे जैसे कि पहले किसान खेत को साफ़ करता है, फिर उसमें हल चलाता है, फिर उसमें बीज डालता है, फिर पानी डालता है, फिर खाद डालता है। ये सारे काम एक सीक्वेंस में होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम पहले खाद ही डाल देंगे उसके बाद दूसरा काम करेंगे तो फसल हमारी सही नहीं हो पाएगी। These activities are task are known as agricultural practices. तो यही किसान जो सारे काम करता है एक्टिविटीज़, उन्हीं को क्या कहा जाता है? Agriculture practices. These activities include preparation of soil, यानी किसी भी फसल के लिए सबसे पहले किसान क्या करता है? मिट्टी को तैयार करता है कि यानी मिट्टी में कुछ बच तो नहीं गया है, कोई कीड़े मकोड़े तो नहीं हैं, उनको सही से जोता गया है कि नहीं जोता गया है, ये सब कार्य करता है। प्रिपरेशन ऑफ सॉइल यानी सबसे पहले मिट्टी को तैयार करता है। उसके बाद क्या करता है? Selection and sowing of weeds. सबसे पहले तो वो बीज चुनता है कि उसे कौन से बीज बोने हैं। अब जैसे हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं कि ठंडी के मौसम में हमारी कौन सी फसल बोई जाती है और गर्मी के मौसम में कौन सी फसल बोई जा सकती है। तो अगर हम ठंडी के मौसम में गर्मी की फसल बो दें और गर्मी के मौसम में ठंडी की फसल बो दें तो हमारी कुछ पैदावार होगी नहीं। इसीलिए सबसे ज़रूरी है selection and sowing of seeds. उसके बाद एडिंग मैन्योर एंड फर्टिलाइज़र। उसके बाद खेत में अगर किसी चीज़ की कमी है तो उसमें खाद मिलाते हैं। उसके बाद क्या करते हैं? इरिगेशन यानी कि सिंचाई करते हैं। उसके बाद प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स, कीड़े मकोड़े से हम अपनी फसल को बचाते हैं। उसके बाद क्या करते हैं? हार्वेस्टिंग करते हैं। जब हमारी फसल पूरी पैदा हो जाती है फिर हम उसे काट लेते हैं। उसके बाद क्या करते हैं? स्टोरेज करते हैं, यानी कि जो हमारी फसल पैदा हो गई है उसे हम इकट्ठा करते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने पढ़ लिया है, क्या-क्या पढ़ लिया है आइए एक बार देख लेते हैं। अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा? चैप्टर का इंट्रोडक्शन पढ़ा, उसके बाद एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस पढ़े, उसके बाद हम लोगों ने देखा रबी क्रॉप। रबी क्रॉप होती है जो ठंडियों में बोई जाती है और गर्मियों में काटी जाती है। इसके बाद खरीफ क्रॉप, खरीफ क्रॉप जो है बरसात के सीज़न और गर्मियों के सीज़न में यानी जून जुलाई में बोई जाती है और ठंडियों में काट ली जाती है। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि खेती करने के लिए क्या-क्या काम करने पड़ते हैं। तो बाकी की बात जो है आज की क्लास बस यहीं तक करते हैं। बाकी का चैप्टर हम अगली क्लास में पढ़ेंगे और हम उम्मीद करते हैं कि आपको N B S public school का ये प्रयास पसंद आया होगा। Thank you.